हेलो गाईज कैसे हैं आप लोग आपका अपना चैनल में स्वागत है आप सभी का आज में इंडियन एक्सप्रेस का एडिटोरियल पेज का रिव्यू लेके आया हूं 13 दिसेंबर 2018 का इसमें पाच हमारे 5 हमारे आर्टिकल से जिसमें पहला है प्रो मिश्य किप दूसरा लोस्त पिन और थीसरा है फर्सट गेंपर्स्ट केंब चौथ है फिल्स ऑफिरमेंट पाच वा अप साइड अ इसकेर sup चलिए आज पहले में आते हैं promise to keep, प्रामिस गेइगा है, जोह भी जैसे आभी जो माहूल चल रहा है, आलक्सिन के रिजुल्ट है, तो उसी के बारे में बताया गया है, इसमें ये बताया गया है कि किस तरीके से फार्मेस जो थे, इन फाइव स्टेट्स के फार्मेस थे वो रहे हैं और उन्होंने जिस पार्टी को चाहा उसी पार्टी को जीता है कॉंग्रेस को क्योंकि उन्हें बीजेपी के तरफ से उतनी अच्छे सुविधाएं सायत नहीं मिल रही थी इसे लिए उन्होंने कॉंग्रेस को जीता है और इस टाइम काफी रेलिया पे चल रही थी कि किसान का जो है अनाज बरबाद हो रहा है या फिर उन्हें MSP नहीं मिल पा रहा है तो इसके बारे में और उन्होंने 36 गर्में यहां पर जिक्र किया गया है कि 10 दिन के अंदर गॉर्मेंट जब फॉर्म होगा उसके 10 दिन के अंदर कर्ज माफ किया जाएगा ऐसा कॉंग्रेस ने अपने मैनिफेस्टों में जारी किया था तो यहां पर यही कहा जा रहा है जो आपने प्रॉमिस किया था मैनिफेस्टों में उससे अब आपको पूरा करने का समय आ गया है नहीं तो 5 साल बाद फिर से आपको भी जाना पर सकता है वही इस पूरे कहानी मे दिया गया है, उसके next है lost in nothist, मैं बता दू कि nothist में मिजोरब में Congress का अच्छा पकर हुआ करता था, लेकिन इस बार जो है Congress काफी भुरी तरीके से हारी और वहाँ पर मीजु फ्रंट नाम की कुई नाम की है in a एक पर झne कमपनी कपनी है वही जीती है यहां पर कम इस ओरी कोई पार्टी है नहीं जो घरी होई है वह घ्रीटी पर जीते हैं काफी अच्छे बहु कोंग्रेस का पकर अच्छा था वो कोंग्रेस ने अपना पकर को कम्जोर कर दिया है मिजोरम में जो कि seven sisters स्टीट में आते हैं तो seven sisters में ऐसा कहा जाता था कि congress का पकर अच्छा होता है लेकिन यहां पे congress का पकर कम्जोर हो रहा है जो कि 2019 election के लिए थोड़ा सा निर्णायक सावित हो सकता है गेम चेंजिंग कह सकते हैं नेक्स गेम से आते हैं फर्स गेम फर्स विन अस्ट्रेलिया और इंडिया के वीच जो एडलेड में मैच खेला गया था उसमें इंडिया ने 31 रनों से जीत हासिल की थी जिससे जो है 1st टेस्ट अस्ट्रेलिया में जीतने का रेकॉर्ड इख नया बना था इससे पहले कभी ऐन 1st टेस्ट नहीं जीत पाई है तो यहांबर वही कल सेसर्ट कल सुबह सभभी 5 बवह से नेक्स्ट टेस्ट तक स्ट्रार्ट होने वाला है लोट में तो वही उसी के बारे में बताया गया है कि किस तरीके से इंडियन बैट्समें क्या मेडल ओर कंसर्न है इंडिया के टेल टेलेंडर ने इसमें बताया गया है इसमें यही बताया है फिल्ड ओ फर्मेंट मतलब जो भी फिल्ड था आप उसको आप कंक्रीट से भढ़िए आपका समय आ गया है आपको जो है फार्मर्स उन्होंने आपको पूरे बहुमत दिये हैं ताकि आप सरकार बनाएं मद्देपदेश में और आप फिर से चुनाव आफिर से फार्मर्स को हईल्प करें नहीं तो नेक्स्ट में फार्मर्स आपको निकाल देंगे हैं फार्मस आपके इस्वाट देंगे नेक्स ऐलेक्शन में तो वहीट जैसा कि मैं आपको बता दो इंडिया में ben 60 50% से ज्यादा फार्माइं से अग्रीकल्चर से जुड़े हुए है पब्लिक और जिसमें से अग्रीकल्चर जो है अल्मोस्ट 18-17-18% GDP इंडिया को प्रवाइड करता है पहले जो था और बागी सारे सेक्टर में रिवलबर्मेंट काफी अच्छी है और घ्रीकल्चर में ज्यादा अप्र होने की कोही गुंजायस भी नहीं है क्योंकि अशुमें आप ज्यादा प्रोडक्शन नहीं कर सकते हो जितना जमिन इनकी help करेंगे, तभी जाके आप next election में अच्छे से जीत पाएंगे, नहीं तो आपका हाल बहुत बुरा हुआ जिस तरीके से अभी वीजेपी का हुआ, वही Congress को बताया जा रहा है कि यह यह कहना चाहरे हैं कि जो आपने commitments किये थे manifesto में, वो आप अप पुरा कीजिए, जैसे के बाद MSP जो है, वो रैज कीजिए, यह सब इसोज बताएगा है, next है, upside of scaling down, अब यह काफी interesting और काफी technical article है, आप इसे पढ़ेंगे, तो आपको काफी मतलब अच्छा लगएगा, और अगर आप economics के student है, तो आपको अच्छी तरीके समझ में आएगा, यहां पर इन्हों न यह teachers के उपर में बताया गया है, कि जैसे कि दो तरह के लोग होते हैं, जो परहा सकते हैं, लेकिन उन्हें वो काम नहीं कर सकते हैं, और जो होता है कि जो काम तो कर सकते हैं, लेकिन वो परहा नहीं सकते हैं, तो वो मतलब ability दोनों के पास नहीं होती है, कि मतलब कोई परहा सके और काम भी कर सके होती है rare cases में होती है तो वही यहां पर बताया गया है कि भाहिया हर किसी को वह ability नहीं होती कि वह परहा सके और उसी तरीके से बताया गया है कि कि अपसाइड आफस्केलिंग डाउं इंडिया मस्ट ऑफर यूनिक सर्विस नौट जस डीपेंन लोग-कोस्ट प्रडक्शन यहां पर यह बताया जा रहा है में कि अंचिंग का पब्बर से जो है उसके बारे में बात किया जा रहा है जो इंडिया जो है वह यूनिक सर्विस प्रवाइड करें जैसे कि मैं कौई unique seller होते हैं मार्केट में आते हैं तो उनका जो डिमेंड होता है वह बहुत ज्यादा हो जाता है और जिसके वजह से वह अगर कोश्ट भी ज्यादा रखते हैं फिर भी उनका जवाँ ज्यादा प्रोफिट इंकम होता है तो वही यहां पर यह कहना चाह रहे हैं कि आप जो है सिफ लो कोस्ट प्रोडक्शन चाइना के तरह देखके लो कोस्ट प्रोडक्शन ना कीजिए बलकि आप कुछ यूनिक करने का सोचिए जिसके वज़े से जो होगा कि इंडिया का डेवलाप्में जो है कि इंडिया जो हो यूनिक सर्विस के उपर जाए और और ऐसे लोगों के साथ काम करें जो मितलब जो अच्छे से हैंडल ऐसे लोगों को हैंडल कर सकते हैं जो टीचिंग भी अच्छे करते हैं और जो जिनके पास नॉलेज है लेकिन बता नहीं सकते वह उन दोनों ल यही होता है कि आप एक large scale में अगर आप production करते हैं तो आपका जो होता है cost जो होता है प्रड़क्ट को वह reduce हो जाता है और economic of scope में यह होता है कि अगर आप multiple similar products अगर आप एक ही factory में बनाते हैं तो इससे क्या होता है आपका product cost जो होता है अब वह कम हो जाता है क्योंकि जो है machine जो है वह एक ही use हो रहे होते हैं अब जैसे कि मान लेजिए computer printer यह दोनों relevant चीज़े हैं मतलब हो इनके कुछ-कुछ parts similar होंगे तो इनके जो similar parts है वह एक प्रसीन में बन जाएंगे तो time consumption कम होगा plus जो है उनके savings पैसे के savings होंगे तो यहीं यहां पर कहना है economics of scale economics of scope का use यहां पर किया गया है आसा करता हूं कि आपको यह समझ में आया होगा article और अगर आपको अच्छा लगा तो like, share, subscribe जरूर केजिए और आप यह जरूर बताईए कि और क्या सुधार कर सकते हैं धन्यवाद